हेलो बच्चों, हम अपने आसपास बहुत सी रासायनिक अभिक्रियाएँ देखते हैं। इन रासायनिक अभिक्रियाओं में नए उत्पाद तो मिलते ही हैं, साथ में हमें कई प्रकार के लक्षण भी दिखते हैं। जैसे कुछ रासायनिक अभिक्रियाओं में पदार्थों की अवस्था में परिवर्तन होता है, कुछ में उनके रंग बदल जाते हैं, कुछ रासायनिक अभिक्रिया में तापमान में परिवर्तन होता है तो कुछ में गैस उत्पन्न होती है। चलिए हम भी एक क्रियाकलाप करते हैं और इस क्रियाकलाप में हम जो रासायनिक अभिक्रिया करेंगे, देखेंगे कि उसमें कौन सा नया उत्पाद मिलता है और कौन सा लक्षण हमें दिखाई देता है। इसके लिए देखिए, मेरे पास ये है जिंक का चूर्ण और इसमें है तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी कि HCl। हम ये जो जिंक का चूर्ण है इसको परख नली में थोड़ा सा डाल लेते हैं। और अब क्योंकि हम तनु HCl यानी कि एसिड यूज़ करने जा रहे हैं तो हम पहले इसे फंसा लेते हैं।
होल्डर की सहायता से।
परख नली को इस तरह से अच्छी तरह ग्रिप में ले लें और फिर ये जो तनु HCl है इसे धीरे-धीरे इसमें डालते हैं। देखिए बच्चों, जिंक के आसपास आपको ये क्रिया दिखाई दे रही है ना। चलिए एक और काम करते हैं, हम इसे इस प्रकार से रखकर इसके पास माचिस जो है, माचिस की तीली जलाकर ले जाते हैं। देखिएगा ध्यान से क्या होता है। देखो बच्चों, आपको ये लौ बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। देखिए ध्यान से, आप ध्यान से कीजिएगा इसको। तो हमने देखा कि जब जलती हुई माचिस की तीली को हम परख नली के मुख पर ले गए तो उसकी लौ बढ़ गई। आप जानते हैं ऐसा क्यों हुआ? इसका कारण ये है कि जब जिंक तनु HCl से अभिक्रिया करता है तो जिंक क्लोराइड बनता है और साथ में हाइड्रोजन गैस जो है वो इस परख नली से निकलने लगी, जिसके कारण जो माचिस की तीली की जो लौ थी वो बढ़ गई थी, क्योंकि हाइड्रोजन गैस ज्वलनशील भी है। तो इस रासायनिक अभिक्रिया का जो समीकरण है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं।